हम पहुँचे हैं खेतड़ी नगर पालिका क्षेत्र में और नगर पालिका क्षेत्र में हम चुनावी जब पड़ताल कर रहे थे तो एक नाम जो चर्चित रहा, उनसे बातचीत करने की कोशिश करते हैं। लीलाधर जी सैनी जो चेयरमैन प्रतिनिधि हैं, खेतड़ी में जिस तरीके से पड़ताल कर रहे थे, खेतड़ी से आप चुनाव लड़ने की बात सामने आ रही है, क्या सत्यता है इस पे?
नमस्कार जितेंद्र जी। हम, मैं, मेरा बताऊँ आपको, मैं कांग्रेस का ओबीसी का जिला अध्यक्ष हूँ। मेरी धर्मपत्नी खेतड़ी में नगर पालिका चेयरमैन है और वर्तमान में कांग्रेस के संगठन की मजबूती के लिए हम काम कर रहे हैं। साथ साथ में खेतड़ी से कांग्रेस पार्टी से टिकट की दावेदारी कर रहे हैं और हमें पूरा भरोसा है पार्टी टिकट देगी और मैं अवश्य चुनाव लड़ूँ।
कहा यह जा रहा है मुख्यमंत्री Ashok_Gehlot जब से बबाई, जब बबाई आए थे उसमें लीलाधर जी की सक्रियता काफ़ी रही और उसके बाद कुछ ऐसे संकेत मिले हैं जिससे आप कार्यकर्ताओं के बीच में लगातार जा रहे हैं। क्या
मैं जब से हमने नगर पालिका चेयरमैन मेरी धर्मपत्नी बनी है तब से ही हम पूरे क्षेत्र में लोगों के बीच में संपर्क है। जो कोई भी हमारे पास किसी भी काम के लिए आता है, मैं हो या मेरी धर्मपत्नी के पास, हम सारा काम उनका करवाते हैं। दूसरा, सक्रियता क्षेत्र में शुरुआत से ही है। और रही बात मुख्यमंत्री जी की, तो हमारी एक तो दोहरी जिम्मेदारी थी क्योंकि हम संगठन से भी हूँ और माननीय मुख्यमंत्री जी के जब क्षेत्र में आ रहे थे और मेरी धर्मपत्नी चेयरमैन है, तो हमारी जिम्मेदारी ज़्यादा बढ़ गई कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ जाना था और इसलिए हम गए और साथ में हम टिकट की दावेदारी कर रहे हैं, तो उसके लिए भी।
जिस तरीके से नेताओं पर आरोप लग रहे हैं, चाहे कांग्रेस के हो, पीछे भाजपा के हों, चाहे बीएसपी के हों, नेता लोग काम नहीं करते खेतड़ी में, इस पर क्या कहेंगे?
देखिए, मैं बताऊं आपको, खेतड़ी जब से विधानसभा क्षेत्र बना तो खेतड़ी में आज तक दो ही बार खेतड़ी का कोई जनप्रतिनिधि खेतड़ी से चुन के गया। रही बात खेतड़ी की काम करने की, तो खेतड़ी में काम खूब, विकास के काम खूब हुए हैं। सरकार ने बहुत बहुत अच्छी योजनाएं खेतड़ी के दी है, बहुत सौगातें दी हैं। और जैसे नगर पालिका में आप देखेंगे, वर्तमान में नगर पालिका में जितना काम हमारे ढाई साल के कार्यकाल में हुआ है, उतना काम जब से नगर पालिका बनी है, मैं बताऊं, और ये रिकॉर्ड है कि नगर पालिका जब से बनी है इतना इतना जो बजट खेतड़ी में लगा है उतना बजट आज तक लगा ही नहीं है। खेतड़ी जैसी फोर्थ श्रेणी की नगर पालिका, उसमें सीवरेज और वाटर सप्लाई का लगभग तिरासी करोड़ रुपए का काम चल रहा है। चौदह करोड़ रुपए की नई सड़कें खेतड़ी नगर पालिका में माननीय मुख्यमंत्री जी ने दी हैं। और आप देखेंगे वो खेतड़ी को पर्यटन के रूप में विकसित करने के लिए पन्ना सागर तालाब पे कितना पैसा लगा है और भोपालगढ़ पे आप देखेंगे तो कितना पैसा लगा है। और अभी खेतड़ी से के साथ जुड़ी हुई जंगल सफारी अभी पाँच जून को चालू हुई। तो खेतड़ी विकास के रफ्तार में अभी बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है और खेतड़ी एक पर्यटन नगरी के रूप में अपनी पहचान बना रहा है।
अगर आपको जनता चुनकर भेजती है विधानसभा तक के, तो आप खेतड़ी के लिए क्या ऐसी सौगात देंगे जिससे कि इतिहास के पन्नों पर, जिस तरीके से पहले भी इतिहास के पन्नों पर खेतड़ी का नाम लिखा गया, कोई ऐसी योजना जो आपके दिमाग में हो?
देखिए, सबसे बड़ा तो खेतड़ी को, जो खेतड़ी की पुरानी, सबसे पुरानी मांग रही है खेतड़ी को जिला बनाना, उसके लिए मैं पुरजोर कोशिश करूंगा, मेरी पूरी ताकत के साथ खेतड़ी को जिला बनाने का प्रयास करूंगा। दूसरा, खेतड़ी में रोजगार की एक बड़ी समस्या है। अभी माननीय मुख्यमंत्री जी आए थे तब उन्होंने रिको का उद्घाटन किया, उसका डेवलपमेंट हो, लोगों को रोजगार मिले। साथ में जो खेतड़ी का जो पुराने रोजगार के साधन थे, जैसे हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड के अभी वर्तमान में जर्जर अवस्था है, तो नई माइनिंग चालू हो या प्लांट चालू हो एच का, और साथ में खेतड़ी का पुराना जो खेतड़ी शहर का अचार का धंधा है, खेती के लिए यहाँ पानी की कमी है तो उसके नहर के लिए प्रयास करेंगे कि हमारे हरियाणा से लगते हुए जो गांव हैं, जैसे ठाट ठाटवाड़ी है, दूधवा है, गोरीर है, इनमें नहर आए, लाखर बांध में यमुना का पानी आए, बाजी सागर बांध में यमुना का पानी आए, उसके लिए हम पुरजोर प्रयास करें।
ऐसी क्या परिस्थितियां बनी जिससे आपको चुनावी मैदान में आना पड़ा? यहाँ के क्षेत्रीय विधायकों ने अनेक मंचों से कहा है कि खेतड़ी से कोई दावेदार ही नहीं है।
देखिए जितेंद्र जी, मैं बताऊं आपको, पहली बात तो कि राजनीति मेरा खुद का चॉइस नहीं थी कि मेरे को राजनीति में आना। राजनीति में जनता की मांग पे जनता राजनीति ने मेरे को चुना और हमने पहला चुनाव लड़ा, चेयरमैन बने, क्योंकि मेरा राजनीति में, सक्रिय राजनीति में मैंने कभी भाग नहीं लिया, लेकिन जनता की इच्छा थी। और अब जो हमारा कार्य काल है ढाई साल का, और जनता ने जो हमारे कार्य से जो संतुष्ट है, तो जनता की मांग है, उसी आधार पे हम टिकट की दावेदारी कर रहे हैं और चुनाव लड़ेंगे।
ये थे लीलाधर जी सैनी जो खेतड़ी से कांग्रेस की दावेदारी कर रहे हैं और आगामी विधानसभा चुनाव लड़ने की ये घोषणा कर रहे हैं। अब देखने वाली बात यह रहेगी कि कांग्रेस से इनको टिकट मिलती है या नहीं, वो तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन ये खेतड़ी से मजबूती से दावेदारी जरूर कर रहे हैं।